आज हम क्लास टेंथ मैथमेटिक्स का जो चैप्टर नंबर फोर है, द्विघात समीकरण की प्रश्नावली 4.4 हल करेंगे। इसमें प्रश्न नंबर एक, निम्न द्विघात समीकरणों के मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए। यदि मूलों का अस्तित्व हो तो उन्हें ज्ञात कीजिए। इस प्रश्न में एक शब्द आया है, मूलों की प्रकृति। मूलों की प्रकृति ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे? इसके लिए जो कुछ फॉर्मूला है, सबसे पहले क्या करेंगे, विविक्तिकर डी ज्ञात करेंगे। डी क्या होता है? डी का सूत्र है, आपको पता है, B square minus four A C. चलिए शुरू करते हैं। द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण पता है, A x square plus B x plus C बराबर ज़ीरो, जहाँ A not equal to zero. ये इसका क्या है, मानक रूप है। इसमें जो यहाँ पर वैल्यू होगी वो ए के बराबर, जो यहाँ पर होगी वो बी के बराबर, और ये सी का मान। और विविक्तिकर जहाँ पर A not equal to zero. विविक्तिकर, विविक्तिकर का भी सूत्र पता है हमें, इसे डी से प्रदर्शित करते हैं, डी बराबर B square minus four A C. ये सूत्र हमें पता है। अब चलिए मूलों की प्रकृति देखते हैं। मूलों की प्रकृति, मूलों की प्रकृति ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम विविक्तिकर डी निकालते हैं। इसमें क्या एक तो कंडीशन बनेगी इसमें, यदि B square minus four A C बड़ा है ज़ीरो से, यदि B square minus four A C zero से बड़ा है तो दो अलग अलग वास्तविक मूल होते हैं। अलग अलग मूल प्राप्त होंगे हमें समीकरण के और वास्तविक मूल प्राप्त होंगे, अलग अलग वास्तविक मूल होते हैं।
नंबर दो, यदि b square minus four a c बराबर है ज़ीरो मतलब अगर b square minus four a c का मान हल करके ज़ीरो आया तो दो बराबर वास्तविक मूल होते हैं। तो बराबर, दोनों बरा, बराबर का मतलब है दोनों एक जैसे मूल प्राप्त होंगे हमें। अगर एक मूल मान लो चार है तो दूसरा भी चार, एक मूल तीन बटा दो है तो दूसरा भी हमें तीन बटा दो प्राप्त होगा। तो दो बराबर वास्तविक मूल होते हैं। नंबर तीन, यदि b square minus four a c का मान ज़ीरो से छोटा आया तो यानी b square minus four a c का मान ऋणात्मक आया तो कोई भी वास्तविक मूल नहीं होता है। ऐसे समीकरण का कोई भी काल्पनिक मूल हो, हो सकता है लेकिन कोई भी वास्तविक मूल नहीं होगा। ये हमारे तीन स्टेप हो गए, कंडीशन हो गई। हमें वास्तविक मूल या हम समीकरण को का विविक्तिकरण निकाल के पता कर लेंगे कि मूलों की प्रकृति क्या है, वास्तविक मूल है या बराबर मूल है या फिर कोई भी समीकरण का मूल नहीं है। ये मूलों की प्रकृति ज्ञात करने के लिए सूत्र है। एक्सरसाइज शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक का फर्स्ट पार्ट। निम्न द्विघात समीकरणों के मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए यदि मूलों का अस्तित्व हो तो। सबसे पहले क्या करेंगे, मूलों का अस्तित्व ज्ञात करेंगे। First two x square minus three x plus पाँच बराबर जीरो। यहाँ पर ए बराबर जो ये है, ये ए का मान है, बी का मान माइनस तीन और सी प्लस पाँच, अचर पद जो है वो सी होता है। मूलों की प्रकृति ज्ञात करते हैं। विविक्तिकर डी बराबर फॉर्मूला पता है B square minus four A C. D बराबर बी का मान रख देंगे माइनस तीन स्क्वायर माइनस चार गुना दो गुना पाँच। डी बराबर जब स्क्वायर करेंगे तो माइनस माइनस प्लस तीन तिया नौ माइनस चार दूनी आठ पंजे चालीस। माइनस चालीस बड़ा है, नौ छोटा है तो डी का मान आया माइनस, इसमें से इसे घटाएँगे तो आ जाएगा माइनस इकतीस। ये हमारा डी का मान आ गया। डी का मान किसमें आया है? ऋणात्मक, इनके माइनस में आया है। तो यहाँ पर भी वास्तविक मूल है इसके? नहीं है। मूलों की प्रकृति इससे हमें ज्ञात हो गई। चूंकि डी का मान माइनस इकतीस है, ऐसे लिखेंगे, चूंकि डी का मान माइनस इकतीस यानी कि ऋणात्मक है, अतः समीकरण के कोई भी वास्तविक मूल नहीं है। ये आगे क्वेश्चन हल नहीं होगा जब इसके वास्तविक मूल नहीं है। अतः समीकरण के कोई भी वास्तविक मूल नहीं है। ये प्रश्न यहीं पर छोड़ देंगे, ये इसका आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का second, three x square minus चार रूट तीन एक्स प्लस चार बराबर जीरो। यहाँ पर ए का मान तीन, बी का मान माइनस चार रूट तीन और सी का मान चार। सबसे पहले विविक्तिकर ज्ञात करेंगे। विविक्तिकर डी बराबर B square minus four A C मान रख देंगे, माइनस चार रूट तीन स्क्वायर माइनस चार गुना तीन गुना चार। जब इसका हल करेंगे तो चार चौका सोलह, अंडर रूट तीन गुना अंडर रूट तीन गुना तीन, यहाँ पर हो जाएगा माइनस चार गुना चार गुना अंडर रूट तीन गुना अंडर रूट, ऐसे हो जाएगा ये। इनकी गुणा करेंगे चार चौको सोलह तिया अड़तालीस, माइनस का अड़तालीस। जब अंडर रूट तीन अंडर रूट तीन की गुणा करेंगे तो तीन हो जाएगा, तो चार चौक सोलह तिया अड़तालीस, ये प्लस का माइनस माइनस प्लस, यहाँ पर हो जाएगा प्लस अड़तालीस और माइनस अड़तालीस।
इससे ये कट जाएगा तो डी का मान क्या आया? डी बराबर ज़ीरो आ गया हमारा। एक तो बात हमें पता चल गई कि यदि डी का मान ज़ीरो आया तो समीकरण के दो बराबर मूल होंगे। ऐसे लिखेंगे, चूंकि डी का मान ज़ीरो है इसलिए समीकरण के दो बराबर और वास्तविक मूल होंगे। समीकरण के दो बराबर और वास्तविक मूल होंगे। ये बात हमें पता चल गई। अब हम द्विघाती सूत्र से मूलों को ज्ञात करेंगे। हमें डी का मान पता है तो इसलिए आसानी होगी कि हम गुणनखंड विधि से ना करके द्विघाती सूत्र से ज्ञात करें। यहाँ पर लिख लेंगे द्विघाती सूत्र से। द्विघाती सूत्र का पता है आपको, x बराबर minus b plus minus under root b square minus four a c बटा two a. B square minus four a c क्या होता है? ये होता है हमारा विविक्तिकर डी। तो यहाँ पर डी का मान रख देंगे बराबर माइनस बी, इसे ऐसे भी लिख सकते हैं plus minus under root d बटा टू ए। अब इसमें मान रखेंगे माइनस बी, बी का मान हमारा क्या था? माइनस चार अंडर रूट तीन माइनस माइनस चार अंडर रूट तीन प्लस माइनस डी का मान हमारा क्या आया? ज़ीरो। यहाँ पर ज़ीरो डायरेक्ट लिख देंगे, ये हमने पहले निकाल लिया, बटा दो गुना ए का मान हमारा आया तीन। एक्स बराबर क्या आया? माइनस माइनस प्लस, हमारा आ जाएगा प्लस का चार रूट तीन प्लस माइनस ज़ीरो, ज़ीरो का वर्गमूल ज़ीरो बटे दो तिया छः। अब इस प्रकार एक पर एक बार प्लस चिन्ह लेने पर, एक बार माइनस चिन्ह लेने पर, प्लस चिन्ह लेने पर यहाँ पर लिख देंगे माइनस चिन्ह लेने पर कि जो वर्गमूल का मान हमारा आया वो प्लस माइनस में है।
प्लस चिन्ह लेंगे तो x बराबर क्या आ जाएगा? चार रूट तीन प्लस ज़ीरो बटा छः। चार रूट तीन में जोड़ेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा मान पे, x बराबर चार रूट तीन बटा छः, दो दूनी चार, दो तिया छः, x का मान आ गया दो अंडर रूट तीन बटा तीन। एक तो हमारा मूल ये आ गया x का मान। इसी प्रकार ऋणात्मक चिन्ह लेने पर x का मान हमारा क्या होएगा, इस बार माइनस रखेंगे, चार रूट तीन माइनस ज़ीरो। यहाँ पर कोई फर्क नहीं पड़ा था, ज़ीरो को किसी भी संख्या में जोड़ने या घटाने पर कोई फर्क नहीं पड़ता, बटे छः, एक्स बराबर चार रूट तीन बटा छः, दो दूनी चार, दो तिया छः, तो हमारे दोनों मूल आ गए बराबर आ गए, दो रूट तीन बटा तीन। समीकरण के एक तो हमारा ये आ गया मूल और एक ये आ गया। समीकरण के मूल दो रूट तीन बटा तीन और दोनों समान आ गए, दो रूट तीन बटा तीन है, ये आंसर आ गया। सेकंड पार्ट सोल्व कर लिया। Third part two x square minus छः एक्स प्लस तीन बराबर ज़ीरो। इसमें ए बराबर दो, बी का मान माइनस छः और सी का मान प्लस तीन। सबसे पहले वही करेंगे, विविक्तिकर ज्ञात करेंगे। विविक्तिकर डी बराबर B square minus four A C. तो क्या आ जाएगा, मान रखेंगे छः का माइनस छः स्क्वायर माइनस चार गुना दो गुना तीन, तो डी का मान क्या आ जाएगा हमारा, छः चंकी छत्तीस माइनस माइनस प्लस माइनस चार दूनी आठ दिया चौबीस, तो डी का मान हमारा आ गया। अब इसमें से घटाएंगे, छः में से चार गए दो, बारह, ये आ गया हमारा प्लस में, धनात्मक है यानी जीरो से बड़ा है। लिखेंगे चूंकि बारह, जो डी का मान है बारह, वो जीरो से बड़ा है, अतः समीकरण के मूल वास्तविक और असमान होंगे। असमान मतलब अलग अलग होंगे, इसलिए समीकरण के मूल वास्तविक और असमान होंगे।
इतनी बात तो हमें पता चल गई। आगे सोल्व करते हैं। डी का मान हमें ज्ञात है तो इसे हम द्विघाती सूत्र से सोल्व करेंगे। यहाँ पर लिखेंगे द्विघाती सूत्र से। द्विघाती सूत्र क्या होता है? X बराबर minus b plus minus under root b square minus four a c बटा two a. B square minus four a c d के बराबर होता है। यहाँ पर लिख लेंगे minus b plus minus under root d बटा टू इंटू ए। तो x का मान क्या आ जाएगा हमारा? माइनस बी माइनस बी क्या है? माइनस माइनस छः प्लस माइनस डी का मान है अंडर रूट बारह बटा दो गुना ए का मान है दो दो गुना दो हो जाएगा। X बराबर माइनस माइनस प्लस छः प्लस माइनस इसका वर्गमूल ज्ञात करते हैं। वर्गमूल ज्ञात करने की विधि, दो छक्की बारह, दो तिया छः, तीन एकम तीन। ये हमारा जोड़ा बन गया, ये तीन अकेला है तो जोड़ा, दो जोड़ा बन गया, उसमें से एक बाहर ले लेंगे और तीन को हम अंडर रूट में रखेंगे। टू रूट तीन रूट बारह का वर्गमूल आ गया, दो दूनी चार। ये हमारा, इसको यहीं पे छोड़ देंगे। ये एक्स किसका मान आ गया? एक्स का मान आ गया। इसी प्रकार एक बार प्लस चिन्ह लेने पर ये रफ वर्क है, प्लस चिन्ह लेने पर और एक बार माइनस चिन्ह लेने पर। जब हम प्लस रूट टू रूट तीन लेंगे तो एक्स का मान क्या आएगा? छः प्लस दो रूट तीन बटे चार। यहाँ से हम क्या बाहर ले लेंगे? इसमें से दो उभयनिष्ठ है, दो यहाँ से बाहर लेंगे तो रूट तीन बचेगा, यहाँ से बाहर लेंगे तो दो, जब इसमें पहाड़ा चलाएंगे तो तीन बचेगा, दो बाहर लेंगे तो तीन प्लस रूट तीन बटा चार, ये गुणा में आ गया तो दो दूनी चार। एक्स का मान हमारा क्या आया? तीन प्लस अंडर रूट तीन बटा दो।
एक हमारा मूल ये आ गया और दूसरा माइनस, एक बार माइनस चिन्ह लेने पर x बराबर छः माइनस दो रूट तीन बटा चार। इसी प्रकार यहाँ से दो कॉमन ले लेंगे तो तीन माइनस अंडर रूट तीन बटा चार, तो एकम दो, दो दूनी चार, तो x का मान हमारा क्या आ गया, तीन माइनस अंडर रूट तीन बटा दो। एक हमारा ये आ गया। इसी प्रकार लिखेंगे, अतः एक समीकरण का मूल हमारे यह आ गया, एक हमारे यह आ गया। अतः समीकरण के तीन प्लस रूट तीन और तीन प्लस अंडर रूट तीन बटा दो और तीन माइनस अंडर रूट तीन बटा दो मूल होंगे। आंसर आ गया, बड़ी आसानी से आ गया। ये हमारा क्वेश्चन नंबर एक पूरा सोल्व हो गया। अब प्रश्न नंबर दो, निम्न प्रत्येक द्विघात समीकरण में k का ऐसा मान ज्ञात कीजिए कि उसके दो बराबर मूल हों। प्रश्न में क्या दिया हुआ है, दो बराबर मूल हों, ये हमें दिया हुआ है। निम्न प्रत्येक द्विघात समीकरण में k का ऐसा मान ज्ञात कीजिए कि उसके दो बराबर मूल हों। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आप ध्यान से देखिएगा। सॉल्व करते हैं first part, two x square plus k x, first part two x square plus k x plus तीन बराबर जीरो। हमें के का मान ज्ञात करना है। ए बराबर दो, यह वैल्यू बी की जगह है तो इसे हम बी मान लेंगे, बी बराबर के और सी का मान तीन। हमें क्या दिया हुआ है प्रश्न में? प्रश्न में दिया हुआ है कि दो बराबर मूल हों और हमें पता है जब दिया है, प्रश्न में क्या दिया गया है, जब बराबर मूल हो तो क्या होता है? डी का मान ज़ीरो होता है। डी का मान क्या होगा? ज़ीरो। तभी तो समीकरण के दो बराबर और वास्तविक मूल होंगे, इसलिए हम डी का मान ज़ीरो हो गया तो जब विविक्त समीकरण जो हमारी द्विघात समीकरण है उसका विविक्तीकरण निकालेंगे तो डी का मान हमें पता है ज़ीरो। विविक्तीकरण डी बराबर क्या होता है? B square minus four A C. D का मान हमें पता है ज़ीरो, बी का मान हमें के स्क्वायर माइनस चार गुना दो गुना तीन, के स्क्वायर माइनस चार दूनी आठ दिया चौबीस। इसको इधर ले आएँगे तो के स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा? जब इसे इधर लाएँगे तो के स्क्वायर बराबर चौबीस और के का मान आ गया प्लस माइनस अंडर रूट चौबीस। जब इधर से वर्ग हटाएँगे तो इधर प्लस माइनस अंडर रूट वर्गमूल लग जाएगा चौबीस। हमें इसका वर्गमूल ज्ञात करना है। अगर यहाँ पर सौ होता या फिर ऐसे चार होता तो हमें पता था उनकी डबल गुना करके रख देते थे, तो इसका वर्गमूल हम निकालते हैं। तो चौबीस का वर्गमूल निकालने के लिए इसे दो एकम दो, दो दूनी चार, दो छक्की बारह, दो तिया छः, और जब तक यहाँ एक ना आए तब तक करते रहेंगे। एक जोड़ा हमारा ये बन गया, ये तो हमारा जोड़ा बन गया, इसमें से तो एक ले लेंगे और ये अलग अलग पद हैं, इनकी गुणा करके वर्गमूल के अंदर लिख देंगे। तो के का मान हमारा क्या आएगा? दो दो बाहर रखेंगे, तीन दूनी छः, दो रूट सिक्स प्लस माइनस, ये हमारे के का मान आ गया। यही हमें निकालना था। फर्स्ट पार्ट इस क्वेश्चन का सॉल्व हो गया। Second part, k x under root x minus दो प्लस छः बराबर जीरो। इस समीकरण में हम देखेंगे तो ये पूरा सॉल्व नहीं है, यानी ये द्विघात समीकरण नहीं है। पहले इसे हल करते हैं। के एक्स की गुणा एक्स में करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा k x square minus two k x plus छः बराबर जीरो। अब क्या आ गई हमारी ये द्विघात समीकरण। इसमें ये क्या आ गई हमारी द्विघात समीकरण। ए बराबर के बी का मान, सॉरी, बी बी का मान माइनस टू के और सी बराबर ज़ीरो। फिर इसी प्रकार जब मूल बराबर हो तो विविक्तिकर डी क्या हो जाएगा? ज़ीरो। जब मूल बराबर हो, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो विविक्तिकर डी का मान क्या हो जाएगा? Zero. B square minus four A C, ये हमारा विविक्तिकर है, इसका मान क्या आएगा? डी का ज़ीरो। मान इसमें रख देंगे, बराबर डी होता है तो बी स्क्वायर के माइनस टू के स्क्वायर माइनस चार गुना के सी का मान छः था, यहाँ पे ये गलती से लिखा गया, गुना छः बराबर डी का मान हमें पता है जब मूल बराबर है ज़ीरो। यहाँ पर हो जाएगा दो दूनी चार के स्क्वायर माइनस चार छक्का चौबीस के बराबर ज़ीरो। यहाँ से हम इधर चौबीस के है, इधर चार के, तो चार के बाहर ले लेंगे। तो यहाँ पर क्या बचेगा, जब चार इसमें से बाहर आ गया, के आ गया, तो यहाँ पर तो के बच गया, माइनस चार छक्का चौबीस छः, के माइनस छः बराबर ज़ीरो। के माइनस छः इधर रहेगा, ये इधर गुना में है तो इधर जाके बट्टे में आ जाएगा और इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो। तो के माइनस छः बराबर क्या हो गया, ज़ीरो। के का मान क्या हो गया, इधर माइनस का है तो इधर का, इधर जाके प्लस का आ जाएगा। के का मान हो गया प्लस छः। यही हमें निकालना था। ये हमारा आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर दो हमने पूरा सॉल्व कर लिया। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।